तो हे गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। तो आज मैं Re:Monster का एपिसोड नंबर थ्री का एक्सप्लेनेशन करने वाला हूं। तो बिना किसी देर के एपिसोड को शुरू करते हैं। जैसा कि पिछले एपिसोड में दिखाया गया था कि गोबरू एक ओगर में इवॉल्व हो चुका था, जो देख के सभी लोग काफी ज्यादा हैरान होते हैं। इवन विलेज एल्डर भी सोच में पड़ गया था कि गोबरू के पैदा होने के एक महीने बाद ही वो ओगर में कैसे इवॉल्व हो सकता है। ऊपर से उसने रेड बियर को भी डिफीट कर दिया, जो कि लॉर्ड है नॉर्थ फॉरेस्ट का। फिर एक मीटिंग करने के बाद जो गोबरू है वो अपने लिए नए कपड़े लेने के लिए जाता है, जहाँ पे गोबुमी और रेड वाले वाली लड़की उसका पीछा कर रहे थे। एंड यहाँ पे गोबरू को भी समझ नहीं आ रहा था कि भाई ये लोग कर क्या रहे हैं। जैसे ही वो बाकी लड़कियों से मिलता है वो सभी लोग उससे डरने लग जाते हैं, बट लेकिन गोबरू अपनी पावर्स को दिखाते हुए उनको बताते कि वो गोबरू है। इसी दौरान गोबुमी उसको बस पिंच करे जा रही थी, जिसको कि गोबरू बस इग्नोर कर सकता है। उसके बाद गोबरू वेपन स्मिथ वाली लड़की से अपने वेपन्स के बारे में बात करता है, क्योंकि उसके वेपन की हालत कुछ ज्यादा अच्छी नहीं थी। वो लड़की गोबरू को बताती है कि कैसे उसने स्पिरिट स्टोन का यूज करके एक नया नाइफ बनाया, जो सुनकर गोबरू उसकी काफी तारीफ करता है। एंड यहाँ दूसरी तरफ जो यहाँ पे रेड वालों वाली लड़की एंड गोबुमी है वो दोनों ही अब उसको पिंच करने लग जाते हैं। फिर वो दोनों जुड़वा बहनों के पास जाता है, जहाँ पे उन दोनों को मदद चाहिए होती है, जिस वजह से गोबरू बताता है कि वो तीन फीमेल गॉब्लिन्स को भेज दिया करेगा उनके पास, जो सुन के वो लोग काफी ज्यादा खुश हो जाते हैं। एंड यहाँ पे गोबरू भी सोचने लग जाता है कि इनकी जो एबिलिटी और मेंटालिटी है वो दोनों काफी ज्यादा अच्छी हैं, और वो फिर उनकी तारीफ भी करता है कि कैसे वो आगे चल के काफी ज्यादा बढ़िया वाइफ्स बनेंगी। एंड वो उनको ऑफर भी करता है कि वो उसी की वाइफ्स बन जाए, जो सुन के वो दोनों भी काफी ज्यादा शर्माने लग जाते हैं और एग्री भी कर जाते हैं। पर दूसरी तरफ जो गोबुमी और रेड वालों वाली लड़की है वो बिल्कुल भी खुश नहीं होते। उसके बाद वो एल्केमिस्ट के पास जाता है, जहाँ पे उसको पॉइजन मिलता है, जिसकी वजह से वो उससे पूछता है कि आखिर उसने ये पॉइजन क्यों बनाया। तो फिर वो लड़की बताती है कि उसने सेल्फ डिफेंस के लिए ये पॉइजन बनाया था, पर अभी की हालत देख के लगता नहीं है कि उसको इसकी जरूरत है। एंड वो ये भी बताती है कि कैसे गोबुरु पहले के मुकाबले अभी काफी ज्यादा स्ट्रांग हो चुका है। एंड तभी गोबुरु एकदम से उस लड़की को उठा लेता है। एंड यहाँ पे वो लोग थोड़ा सा मजाक करने लग जाते हैं, पर तभी गोबुरु को फीलिंग आती है कि कैसे पीछे से दो लड़कियां उसको मारने का प्लानिंग कर रही है। उसके बाद गोबुरु बताता है कि इन लड़कियों के साथ टाइम स्पेंड करने के बाद उसका जो मूड है वो काफी ज्यादा अच्छा हो जाता है, बट लेकिन उसका जो सोल है वो काफी ज्यादा थक जाता है। फिर हमें डे थर्टी सिक्स का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे हमेशा की तरह गोबरू बाकी सबके साथ ट्रेनिंग नहीं कर पाता, क्योंकि जब वो उन पे अटैक करता है उन सभी की जो हालत है वो काफी ज्यादा क्रिटिकल हो जाती है। एंड यहाँ तक कि जो गोबुकिची है वो आर्मर के साथ भी एकदम टिक नहीं पाता, जिस वजह से गोबरू को सबको हील करना भी पड़ता है। गोबरू गोबुकिची से पूछता भी है कि वो ठीक है कि नहीं, जिसपे गोबुकिची कोई भी जवाब नहीं देता एंड बोलता है कि वो एकदम ठीक है। उसके बाद उनका जो बाकी का दिन है वो एकदम नॉर्मल जाता है। एंड हमें दिखाया जाता है कि जो गोबरू है वो अपने कटे हुए हाथ होने के बावजूद भी सिलाई काफी ज्यादा आसानी से कर पा रहा था, क्योंकि उसने अपने स्लाइम एबिलिटी की मदद से एक आर्टिफिशियल हाथ बना लिया था अपना। फिर वहां से सीन शिफ्ट होता है एंड हमें डे थर्टी सेवन का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे लंच ब्रेक के दौरान गोबी एक कार्बन सेल को लेकर आती है जो कि पूरी इंजर्ड थी। गोबरू उसको हील करने लग जाता है एंड गोबी बताती है कि कैसे जब वो डिगिंग कर रही थी उस दौरान उसको ये पड़ी हुई मिली। कुछ समय बाद जब कार्बन सेल अपनी आंखें खोलती है एंड उसको ये पूरी जो सिचुएशन है वो पता चलती है, वो उन सबको शुक्रिया बोलती है एंड ये भी बताती है कि उस पर ह्यूमंस ने अटैक कर दिया था एंड वो लोग उसके सर में जो हाई क्लास जैम है उसके पीछे पड़े थे। एंड ये सुन के जो गोबरू है वो भी एकदम सोच में पड़ जाता है कि ये तो कोई प्रॉब्लम वाली चीज लग रही है।
उसके बाद वो जो लड़की है वो एकदम से उनसे रिक्वेस्ट करने लग जाती है कि उसकी जो जिंदगी है वो ज्यादा टाइम के लिए जिंदा नहीं रहेगी, तो प्लीज वो लोग उसकी मदद करें एंड उन ह्यूमंस को रोके। फिर वो उनको अपने फास्ट के बारे में बताने लग जाती है कि कैसे एक फेमस मैजिशियन वेलवर्ड ने उसको क्रिएट किया था। वो जिस केव से आ रही है वहाँ पे उसके मास्टर का पूरी जिंदगी का कलेक्शन हो रखा है, जहाँ पे लेजेंडरी क्लास आइटम्स भी है। उसके जो मास्टर है वो ह्यूमंस को काफी ज्यादा हेट करते थे, इस वजह से ये ज्यादा बेटर होगा कि वो लोग उस आइटम्स को ले ले उन ह्यूमंस की जगह। फिर वो ये भी बताती है कि उसका जो कोर है वो काफी ज्यादा डैमेज हो चुका है, जिस वजह से वो ज्यादा टाइम के लिए और जिंदा नहीं रह सकती। उसके बाद जो गोबरू है वो बाकी गॉब्लिन्स को बुलाता है एंड बताता है कि वो लोग ट्रेजर रूम में जाने वाले हैं। तभी वो ब्लैकस्मिथ को बताता है उन सभी चीजों को लाने के लिए जिसको कि उसने लास्ट टाइम मेंशन किया था, जो कि एक स्पिरिट स्टोन नाइफ था। एंड तभी वो बाकी की लड़कियों को भी बता देता है कि वो पहले ट्राई करेगा उन सभी लोगों को समझाने की, पर लेकिन चीजें अगर ठीक नहीं की तब उसको वायलेंस का भी यूज करना पड़ेगा, जिसपे वो लोग बस उसको ठीक ठाक वापस आने के लिए बोलते हैं। फिर जो गोबरू है वो उस जगह पे पहुंच जाता है जहाँ पे गोबी को वो कार्बन सेल मिलनी थी। उसके बाद जो गोबरू है वो अकेले अंदर जाने लग जाता है एंड वो बताता है कि उसने बाकी की जो गॉब्लिन्स है उनको छुपने के लिए बोल दिया है एंड अगर जरूरत पड़ी तो वो उन सबको बुलाएगा। और तभी वहाँ पे गोबरू को वो एडवेंचरर्स मिल जाते हैं, जहाँ पे गोबरू को देख के वो सभी लोग काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं। बट इसी बीच एक असैसिन छुप के गोबरू को हमला करके मारने की कोशिश करता है, बट गोबरू उसका हमला रोक देता है। तभी गोबरू उनको वार्निंग देते हुए बताने लग जाता है कि अगर वो लोग यहाँ से नहीं निकले तब वो उन सबको मार देगा। एंड वो उनको यह भी बताता है कि कैसे चोरी करना और दूसरों को मारना एक क्राइम है। बट वो ह्यूमंस कहाँ पे सुनने वाले थे उसकी, वो सभी लोग उस पर हमला कर देते हैं। गोबरू नोटिस करता है कि उन सभी ह्यूमंस के पास काफी ज्यादा हाई लेवल के इक्विपमेंट्स हैं, जो कि उनका जो मैजिक है उसको काफी ज्यादा एनहांस कर देता है एंड पावरफुल भी। बट लेकिन उसके अलावा इनका जो मैजिक है वो काफी ज्यादा बेकार है। जो गोबरू है उसको काफी गुस्सा आ जाता है, इस वजह से वो बाकी के गॉब्लिन्स को भी बुला देता है एंड उसके बाद उन सभी को मार के खा भी जाता है, जिस वजह से उसको नई स्किल्स एंड कुछ आइटम्स भी मिलते हैं एडवेंचरर्स के पास से। उनमें से एक आइटम जो कि आइटम स्टोरेज बैग था, गोबरू उसको भी खा जाता है, जिस वजह से उसके पास और भी एक इंटरनल स्टोरेज बैग आ जाता है जिसको कि उसको कैरी भी नहीं करना पड़ेगा एंड जब चाहे वो उसको निकाल सकता है। फिर वो लोग ट्रेजर रूम में पहुंच जाते हैं, वहां पे उनको वेलवेट का बॉडी भी मिलता है एंड वो कार्बल सेल जिसका नाम लिटाना है वो ये भी बताती है कि केव के आसपास अगर वो लोग माइनिंग करेंगे तब उनको काफी सारे स्पिरिट स्टोन्स भी मिलेंगे एंड उसका जो मास्टर था वो स्पिरिट स्टोन्स के रिलेटेड काफी ज्यादा स्किल्ड था। उसके बाद जो लिटाना है वो अपनी आखिरी सांसें लेती है एंड अपना जो स्पिरिट स्टोन है वो गोबरू के पास छोड़ जाती है, बट गोबरू उसको भी नहीं छोड़ता एंड खा लेता है उसको। उस जगह को खाली करने के बाद गोबरू उस बॉडी को अकेले वहां पर नहीं छोड़ सकता था, जिस वजह से वो उसको जला देता है। बट तभी उसको उस बॉडी से एक हाथ गिरता हुआ दिखता है एंड जैसे ही वो उस हाथ को उठाता है अचानक से वो जो हाथ है उसको एकदम बॉडी में अटैच हो जाता है, जो उसका कटा हुआ हाथ है उसकी जगह पे। एंड काफी सारे जो वायर्स है वो उसके बॉडी में अटैच भी हो जाते हैं एंड उसको काफी सारी नई स्किल्स भी मिलती है। एंड यहाँ पे बाकी के जो लोग है वो उसके नए हाथ को देखने के बाद काफी ज्यादा हैरान भी हो जाते हैं। एंड गोबुरु बताता है कि कैसे वो इस हाथ को किसी भी तरीके से रोटेट भी कर सकता है। फिर हमें डे थर्टी एट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे गोबुरु ब्लैक स्मिथ के साथ अपनी चीजों पे थोड़ा सा काम करता है। फिर डे थर्टी नाइन का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे वो सभी हॉब गॉब्लिन्स को मैजिकल वेपन्स देता है एंड यहाँ पे वो खुद के लिए एक लेजेंडरी आइटम रखता है जो कि एक स्पीयर है। हमें बताया जाता है कि जो लेजेंडरी आइटम है वो सेकंड हाईएस्ट रैंक का आइटम होता है। एंड हमें यह भी बताया जाता है कि कैसे ह्यूमंस के बीच में अगर कोई भी पर्सन के पास एक लेजेंडरी आइटम होता है वो एक पूरे किंगडम को रूल कर सकता है। फिर हमें डे फोर्टी का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे एक नॉकआउट टूर्नामेंट रखा जाता है लीडर्स को चूज करने के लिए, और यहाँ पे कई सारे जो गॉब्लिन्स है वो अपने जो रैंक है उसको अप करते हैं। इस बीच गोबरू के मन में ये भी ख्याल आता है कि उनको एक मर्सनरी का ग्रुप स्टैब्लिश करना चाहिए। फिर वो निकल जाता है एक वॉक पे, जहाँ पे उसका गोल था नई स्पीशीज को ढूंढना, जहाँ पे उसको एक गोल्डन स्पाइडर मिलता है जिसने कि एक आइटम ड्रॉप किया जो कि दिखने में काफी ज्यादा वैल्यूएबल लग रहा था। इस बीच उसको एक रेड डियर भी मिलता है जिसको कि वो खा जाता है एंड उसको कई सारी नई स्किल्स भी मिलती है। तभी उसको फॉरेस्ट के बीच में एक अजीब सी जगह मिलती है एंड वो बताने लग जाता है एक नई स्पीशीज के बारे में जिसका नेम है ड्राइएड्स। ये काफी ज्यादा इंटेलिजेंट होते हैं एंड मैन का यूज करते हैं अपने जो न्यूट्रिशन है उसको फुलफिल करने के लिए। ये लोग अपनी चाम का यूज करते हुए मैन को अट्रैक्ट करते हैं एंड किस टाइप से करते हैं वो तो आप समझ ही चुके होंगे। गोबरू भी सोचता है कि उसके पास यहाँ पे इन सब चीजों का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है एंड उसको यहाँ से निकल जाना चाहिए, पर लेकिन तभी एक ड्राइएड आके उसको एकदम सेड्यूस करने लग जाती है एंड उसके काफी ज्यादा क्लोज हो जाती है। जो यहाँ पे गोबरू है उसको समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसको करना क्या चाहिए एंड तभी सीन कट हो जाता है एंड हमें दिखाया जाता है कि जो गोबरू है उसको जो करना था वो उसने कर दिया था एंड उसके बाद वो वहां से निकलने की बात करता है, जहाँ पे वो लड़की उसको वापस आने के लिए बोलती है, बट गोबरू बताता है कि वो सोच के बताएगा। उसके बाद वो पास में वाटरफॉल में जाता है एंड वहाँ पे नहाने लग जाता है, बट काफी सारे जो लिजर्ड मैन है वो उसको घेर लेते हैं, बट लेकिन वो उन सभी को मार देता है। फिर हमें डे फोर्टी टू का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे गोबरू वापस से घर पहुंच चुका था एंड उनको दो गॉब्लिन्स के बारे में पता चलता है जिनको कि मैजिक यूज करना आता है। एंड यहाँ पे मैजिक डिपार्टमेंट की जो हेड है वो काफी ज्यादा अजीब तरीके से एक्ट कर रही थी क्योंकि फाइनली उसको स्टूडेंट्स मिल चुके थे, जो देख के गोबरू भी काफी ज्यादा क्रीप फील करता है। इसी दौरान वो एन्चेंटमेंट के बारे में भी सीखता है जिसकी वजह से जो यहाँ पे वेपन्स है वो और भी ज्यादा पावरफुल हो जाएंगे। वो ब्लैक स्मिथ के साथ अपने जो वेपन्स है उनमें एन्चेंटमेंट लगा रहा होता है, पर लेकिन वो ढंग से उससे बात भी नहीं कर रही थी। वो गोबोमी से भी बात करने की ट्राई करता है बट वो भी उससे बात नहीं कर रही थी। वो बाकी लड़कियों से भी बात करने का ट्राई करता है बट कोई भी उसकी बात नहीं सुन रहा था। वो बाकी गॉब्लिन से भी पूछने की कोशिश करता है कि आखिर ये लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं, जिसपे कि कोई तो बोल देता है कि उनको नहीं पता एंड दूसरे बोलते हैं कि खुद सोच के देखो एक बार। वो ट्विंस के पास भी खाने के लिए जाता है बट लेकिन उन्होंने भी उसके खाने में जहर मिलाया था जो कि साफ साफ दिख रहा था। आखिर में वो एल्केमिस्ट के पास पहुंचता है जहाँ पे वो उससे रीजन पूछता है कि आखिर ये सभी लोग ऐसा एक्ट क्यों कर रहे हैं, जहाँ पे एल्केमिस्ट उसको बताने लग जाती है कि वो सभी लोग जेलस हैं एंड ऊपर से ये काफी ज्यादा रेयर है कि तुमने कोई चीज नोटिस नहीं की। एंड वो बताती है कि कैसे गोबरू के जो नेक है उसमें नव बाइट्स हैं। ये सुनने के बाद गोबरू काफी ज्यादा शर्माने लग जाता है एंड उसको उस ड्राइड की याद आ जाती है। बट तभी वो जो एल्केमिस्ट है वो बताती है कि उसको पता है कि वो सभी लोग कैसा फील कर रहे हैं एंड उसके बाद वो गोबरू को किस कर देती है एंड उसको बताती है कि कैसे उसकी जो फीलिंग्स है उसके बारे में गोबरू को समझना चाहिए। एंड उसके बाद वो गोबरू के काफी ज्यादा क्लोज आ जाती है एंड वो भी वही ट्राई करने लग जाती है, जहाँ पे जो गोबरू है वो भी फ्लो के साथ जाने वाला था पर लेकिन तभी वहाँ पे गोबुमी पहुंच जाती है जो कि कुछ ज्यादा ही गुस्से में थी। बट लेकिन फिर वो एकदम बताने लग जाती है कि कैसे वो भी सेम फील करती है एंड वहाँ पे बाकी लड़कियां भी पहुंच जाती है जो कि सेम बताती है एंड यहाँ पे जो सिचुएशन है वो कुछ ज्यादा ही खराब हो जाता है। यहाँ तक कि गोबरू भी हम सभी ऑडियंस से बोलता है कि तुम सबको जानने की जरूरत नहीं है कि उस रात में क्या हुआ एंड वो सब लड़कियों को ये बताते हैं कि वो उन सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लेने वाला है। एंड इसी तरीके से जो एपिसोड है वो खत्म हो जाता है। तो गाइस कमेंट्स में बताना कि आपको एपिसोड कैसा लगा एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। नेक्स्ट एपिसोड के लिए टू के लाइक्स कंप्लीट करवा देना। तो बस आज की वीडियो इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।